हेलो दोस्तों, मैं बीरेंद्र कुमार आप सभी का हमारे YouTube channel Shoe N Dumbbell में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से यह बताने का प्रयास करूंगा कि क्या हम लोग बिना किसी Training plan का मैराथन का preparation कर सकते हैं क्या, मेरे मैराथन का तैयारी कर सकते हैं क्या। बहुत से लड़के ऐसे हैं कि जो कि अभी अपना running स्टार्ट नहीं किए हैं, उन्हें ज्यादा दिन हुआ नहीं है और वो Training plan के बारे में सोच रहे हैं। देखिए, Training plan आप गूगल में सर्च करोगे बहुत सारा मिल जाएगा, यूट्यूब में जाओगे बहुत सारा मिल जाएगा, भरे पड़े हैं Training plan। पर मैं आप लोगों को इस वीडियो में यह समझाने का प्रयास करूंगा कि आखिर आप लोगों को Training plan का जरूरत है कि नहीं है। वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिए, मैं आप लोगों को अपना लाइव अपना पर्सनल एग्जांपल के साथ मैं आपको बताने का प्रयास करूंगा। मैं आज से एक साल पहले जुलाई मंथ में अपना running स्टार्ट किया था और आज चल रहा है सितंबर का महीना। मैं ये हो गया चौदह महीना। चौदह महीने में मैं अपना running को 10 किलोमीटर का इवेंट को 42 मिनट में कंप्लीट कर ले रहा हूं। ये मेरा Strava का डाटा है, ये इसे आप देख लीजिए। Strava का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप मुझे फॉलो कर सकते हो। आप मुझे डेली बेसिस में देख सकते हो मैं किस तरह का रन करता हूं। तो और ये जितना भी मैं अभी तक किया हूं ये चौदह महीना में, मैं कोई भी Training plan फॉलो नहीं किया हूं। मेरे पास ना तो कोई कोच है ना तो मेंटर है। मैं जिस ग्राउंड में दौड़ता हूं वहां अकेला दौड़ता हूं, इतना कुछ है। तो अभी आपका दिमाग में यह बात आएगा तो क्या हम लोगों को कोई Training plan का जरूरत है कि नहीं है। तो इसमें दो बातें आती हैं। सबसे पहले आप ये समझिए, एक होता है मैराथन का तैयारी करना और एक होता है उस मैराथन का तैयारी करने में क्या-क्या समस्या आता है। अगर आप समस्या को समझ लोगे तो आपको तैयारी करना आसान हो जाएगा। उस समय आपको किसी भी ट्रेनर कोच वगैरह का जरूरत नहीं पड़ेगा। ट्रेनर कोच Training plan वगैरह उस समय होता है जब आपको पता ही नहीं रहता है कि हमको जो भी मेरा इवेंट है, जो भी मैं डिस्टेंस दौड़ना चाह रहा हूं, जिस पार्टिकुलर समय में दौड़ना चाह रहा हूं, उसमें मुझे क्या-क्या दिक्कतें आएंगी। जैसे कि मैं अपना बताता हूं, मैं 44 मिनट मेरा बेस्ट टाइमिंग था जो कि मैं अप्रैल महीने में कंप्लीट किया था। उसके बाद से अभी आ गया है सितंबर का महीना, इतना समय लग गया मुझे 44 से 42 मिनट में आने में। मेरा टाइम घट ही नहीं रहा था। जब नहीं घट रहा था तो मैं अपना ऊपर में वर्कआउट करना शुरू किया। मुझे समझ में आया कि मेरा लेग का जो काफ मसल है, काफ मसल मेरा कमजोर है। काफ मसल कमजोर होने के कारण मुझे वो स्पीड मिल ही नहीं रहा था। जिससे अब 44 मिनट काफी अच्छा टाइम है, 44 से 42 आने में इतना ज्यादा आपको स्पीड दौड़ना पड़ेगा, इतना आपको पेस मेंटेन करना पड़ेगा कि अभी यहां मैं इस तरह से बोलूंगा आपको समझ में नहीं आएगा, जब आप खुद ट्राई करोगे तब आप इस चीज को समझ पाओगे, या जो लड़के इस टाइम पे दौड़ते हैं उनको अच्छी तरह समझ में आ रहा होगा कि कितना उसमें एफर्ट लगता है। तो आपको अपना बॉडी पे काम करना होगा। मैं जब अपना रनिंग स्टार्ट किया था तो मैं 75 केजी का था, मैं कुछ इस तरह का था और आज का डेट में ऐसा हूं। तो मैंने अपने वजन पे बहुत काम किया, मैंने अपना वजन को कम किया। 75 से आज मैं 55 के अंदर वेट है मेरा, 20 केजी मैं लूज, लूज किया हूं। इसके अलावा मैंने अपना पूरा बॉडी पार्ट को हेड से लेकर के टो, पैर का नीचे तक हर एक पॉइंट को मजबूत किया है। पर आप इस बात को मान के चलो कि आप, आपका जो शरीर जो मजबूत होता है, जो बॉडी पार्ट जो मजबूत होता है, वो एक पार्टिकुलर डिस्टेंस और एक पार्टिकुलर स्पीड के लिए तैयार होता है। ये बात बहुत कम कोई बताएंगे। मैं बोल रहा हूं कि पूरा वीडियो को देखिए, मैं बहुत बारीक बात बताने, बता रहा हूं आपको, ऐसा जल्दी कोई नहीं कहीं आपको नहीं बताएगा। अभी क्या है कि जैसे ही मान लीजिए थोड़ा देर के लिए कि आप 10 किलोमीटर का इवेंट को दौड़ रहे हो और आप, आपका डिस्टेंस क्लियर हो गया 10 किलोमीटर, अब आप 50 मिनट में आपको उसको कंप्लीट करना है, यानी कि आपको 5 का पेस चाहिए। तो जब आप 5 का पेस में पहुंचोगे, 50 मिनट कंप्लीट कर लोगे, आप 10 किलोमीटर आप 50 मिनट में दौड़ रहे हो, यानी कि आपका जो बॉडी है वो 50 मिनट के हिसाब से रेडी हुआ है। आप ये कभी मत सोचिएगा कि, कि जो बॉडी में मैं 50 मिनट में दौड़ रहा हूं वो वही बॉडी में मैं 40 मिनट में दौड़ जाऊंगा 10 किलोमीटर, ये कभी नहीं होगा। जो आदमी आप लोगों को ये बात बोलेंगे वो गलत बोल रहे हैं। ये मैं पर्सनल झेल चुका हूं, सिर्फ 2 मिनट कम करने के लिए मुझे 4 महीने लग गया। तो आप अपना जो भी डिस्टेंस है और जो टाइम है उसको कम करने के लिए, उसको मैच करने के लिए आपको उसके हिसाब से आपको तैयारी करना होगा, प्रैक्टिस करना होगा, तब जाकर के आपको Training plan का जरूरत पड़ेगा। स्टार्टिंग में जो लड़के बोलते हैं कि मुझे Training plan चाहिए, उनको पहले पता ही नहीं है कि वो दौड़ते कैसे हैं, उनका बॉडी कितना प्रिपेयर है। जितने भी Training plan बने हुए हैं, खासकर मैं इंडिया में, इंडिया का मैं बोल रहा हूं, यहां पर कुछ भी Training plan बना करके रखा हुआ है। 5 किलोमीटर, 10 किलोमीटर 15 दिन में दौड़ जाइए, एक महीना में दौड़ जाइए, ऐसा संभव ही नहीं है।
सिर्फ दौड़ना है तो अलग बात है, आप उस पार्टिकुलर डिस्टेंस को कवर कर लिए, पर आप अगर किसी टाइम को अचीव करना चाह रहे हैं तो बिल्कुल नहीं होगा। आप जितने भी इंटरनेशनल लेवल के Training plan देखोगे वो बोलेंगे कि तीन महीना से चार महीना, ट्वेल्व वीक सिक्सटीन वीक का प्लान बताते हैं। कोई नहीं बोलेंगे पंद्रह दिन में और बीस दिन में आप पांच किलोमीटर का तैयारी हो जाएगा, दस किलोमीटर तैयारी हो जाएगा। ये जो बात, ये जो लोग ये बात बोल रहे हैं वो गलत बोल रहे हैं। तो आपको मैं चाहता हूं कि जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं वो थोड़ा स्मार्ट बने, वो अप, सोचे कि ये वीडियो जो बना रहा है, जो बोल रहा है, बता रहा है, किस लॉजिक पे बता रहा है। देखिए, मैंने बहुत सारे मैराथन दौड़े हैं और मैं आपको अपना Strava का डाटा दिखा रहा हूं कि मैं अपना 10 किलोमीटर 42 मिनट में मैं दौड़ा हूं और मैं 14 महीने के अंदर में दौड़ा हूं और मैं 35 एज का हूं, 75 केजी में स्टार्ट किया था, अनहेल्दी बंदा था और मैंने कोई कोच, कोई मेंटर, कोई ट्रेनर का हेल्प नहीं लिया, खुद से सब कुछ किया है। आपको इतना करने की जरूरत नहीं है, पर आपको स्टार्टिंग में कोई बोल रहे हैं कि नहीं मुझे Training plan चाहिए, तो मैं बोलूंगा कि पहले आप खुद से रन करो, अपने बॉडी को समझो कहां कहां रिक्वायरमेंट है, क्या क्या चीज ठीक करना है। जब किसी एक पार्टिकुलर डिस्टेंस को, पार्टिकुलर टाइम को आप हो जाएगा, मान लीजिए आप 10 किलोमीटर को 50 मिनट में, में या 60 मिनट में कंप्लीट कर ले रहे हो, तब आप Training plan मांगो कि अब मैं 10 किलोमीटर मैं दौड़ता हूं, मुझे दौड़ते हुए अच्छा समय हो गया है, एक घंटा में मैं दौड़ लेता हूं, अब मुझे 50 मिनट का Training plan दीजिए या 40 मिनट का Training plan दीजिए। ऐसे होता है Training plan. आप ये बोलोगे कि नहीं मुझे 10 किलोमीटर का Training plan चाहिए, ऐसा नहीं होता है। आपको यह बात समझना होगा। मैं अपने इस वीडियो में, इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को बस यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप स्मार्ट बनिए। आपको यह दिमाग में लाइए कि मुझे Training plan चाहिए तो मैं कोई भी Training plan कैसे ले लूं। हर एथलीट अलग होता है। अगर मुझे 42 मिनट लगा 10 किलोमीटर दौड़ने में, 14 महीना मुझे लगा है, तो किसी लड़का को 6 ही महीना लग सकता है या फिर किसी को 2 साल 3 साल भी लग सकता है। तो हर आदमी का बॉडी अलग है, आप किस लेवल पे हो आप ये, आप ये देख लो, उसके हिसाब से आप तैयारी करो और उस हिसाब से आप Training plan बनाओ। अब Training plan किसी से लो, पर स्टार्टिंग करने के टाइम पर आपको Training plan की जरूरत नहीं है। पहले आप खुद से अपना एक डिस्टेंस कवर कीजिए, एक टाइम कवर कीजिए। जब डिस्टेंस और टाइम आपका सेट हो जाए, उसके बाद उस डिस्टेंस को, को बढ़ाने के लिए आप मांग सकते हैं, टाइम को घटाने के लिए आप मांग सकते हैं। ऐसे होता है। तो आशा करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई, आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मुझे सपोर्ट करने के मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और घंटी को बजा लीजिए कि जैसे ही मैं कोई वीडियो डालूं आपको तुरंत मिल जाए। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।